हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल, आज मैं आपको एक ऐसी मिस्टीरियस बात बताने वाली हूँ, जिसको सुनके आप खुद भी चौक जाएंगे, जी हाँ, अरब की ये रात, सब ने पढ़ी होगी अरेबियन नाइट्स, वहाँ पर एक लड़का अलादीन अपने चिराग के साथ रहता था, उसको चिराग मिला था, जब भी वो उस चिराग को घिसता था, उसमें से एक बड़ा सजिन निकल के आ जाता था, पर आपको क्या पता है, अलादीन की विश क्या थी, शायद आपका जवाब ना होगा, पर कुछ लोगों को तो पता होगा कि इन विश के बारे में बताऊंगी, पहली विश अलादीन की ये थी, ये देखो आपको ये जो गुफा देख रही है, अलादीन इसी गुफा में से अपना चिराग धूड के लाया था, उसको बहुत परिशानी हुई थी चिराग धूडने में, पर जब वो बहार आ गया था और उसमें जब जिराग को घिसा था, तो उसमें से एक बहुत बड़ा जिन निकल के भार आया था, और फिर अलादीन को वहां से बिल्कुल रेगिस्तान में उसको गुफा मिली थी, तो वो बगदाद में रहता था, अलादीन तो वहां से वापस नहीं आ पा रहा था, तो पहली विश अलादीन ने जिन से यही ली थी कि उसे बगदाद वापस जाना है, तो जिन ने उसे एक जादू ही कारपेट दिया था, यह देखो कितना सुंदर है यह सी, अब आती है वारी दूसरी विश्की, यह देखो, यह है आप जानते होंगे से जाफर, जाफर ने कि डीप वाटर में चला गया था, देखे, तो सेकंड जब अलादीन कुछ बोलने पाया था, तो जिन ने खोद उसकी जान बचाई थी और उसको नाम दे दिया, सेकंड विश, अब बात आती है, थर्ड एंड इंपोर्टेंट एंड वेरी इंट्रेस्टेड एंड मिस्टीर जो बहुत लोगों को नहीं पता रहती, जब चिराग में से जिन निकला और उसने पूचा क्या हुकम है मेरे आगा, एज थर्ड विश के रूप में, तो अलादीन ने कहा, मैं चाहता हूँ तो फ्री हो जाओ, जिन के एक मन में बहुत बात थी, जो अलादीन जान गया था, कि जिन को बहुत दुख होता था, कि वो इस काम में लगा है, वो खुद एक इनसान की लाइफ जीना चाहता था, अलादीन ये बहुत समझ गया था, इसलिए उसने थर्ड विश मांगी, कि मैं चाहता हूँ कि तुम आजाद हो जाओ, जैसे ही ये कहा तो जिन आजाद हो गय और वो बहुत जादा इमोशनल हो गया, ऐसा माना जाता है कि आज भी अलादिन और उसका जिन जिन्दा है, पर हम उसे जानते तो नहीं पर शायद वो इनी करोड़ों लोगों में से कोई एक हो, क्या पता हूँ, तो फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको काता मैं सारी तीन मिशों के बार में बताती हूँ, तो आपको अगर यह वीडियो पसंद आया, तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजे, एंड थैंक यू